लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें Barkat boutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको Boat neck की कटिंग और स्टिचिंग बताएंगे। उसके लिए हमने ये 10 इंच चौड़ी बुकरम ले ली है और इसको चौड़ाई से डबल कर लिया है। अब हम इसमें बंद भाग की तरफ से 3.5 इंच गले की चौड़ाई लेंगे। Boat neck 3.5 से शुरू होकर 4.5 पे ख़त्म होता है। जो इंसान थोड़ा पतला होता है, 32 चेस्ट होती है, उसके लिए हम 3.5 की ही कटिंग करते हैं। अब लेंगे लंबाई। लंबाई भी इसमें हमने 3.5 ली है। लंबाई हमारी 3 से शुरू होकर 4 पे ख़त्म हो जाती है Boat neck की। गोलाई के लिए हम 2 इंच का निशान लगाएंगे और इस तरह से गोलाई करेंगे। ये देखिए, ये जो हमने गोलाई करी है वो थोड़ी नाव के आकार में करी है, बिल्कुल गोलाई नहीं की है इसकी हमने। और अब हम इसको इस निशान पे कटिंग कर देंगे। ये देखिए, हमारा Boat neck कटकर तैयार हो चुका है। अब हम 1-1 इंच फालतू बुकरम को बाहर से काट लेंगे निशान लगाकर। ये देखिए, हमने काट लिया है। अब हम इस बुकरम को रखकर सिलाई लगाएंगे। पहले बड़ी सिलाई लगाएंगे ताकि ये कपड़े पर रुक जाए इस तरह से। देखिए, हमने सिलाई लगा ली है। अब आधा आधा इंच फालतू हम बाहर से कटिंग कर देंगे और अब इसको मोड़कर सिलाई लगा देंगे, कोई भी नॉर्मल गले की तरह। ये देखिए, हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको बीच से मोड़कर गले को बीचों बीच बिल्कुल बराबर करके इसमें बीच में निशान लगा लेंगे इस तरह से, ताकि हमें पता चल जाए बीच का हिस्सा कौन सा है इसका। और ऊपर कुटका लगाएंगे इसमें। ऐसा ही हम एक निशान सूट पर भी लगाएंगे आगे वाले पीस में, जिसमें हमें ये गला लगाना है। इसी तरह डबल करेंगे मोड़कर और बीच में निशान लगा लेंगे चौक से, और एक कुटका हम इसमें भी लगा लेंगे। अब कुटके पर कुटका रखेंगे और बीच में सिलाई लगाएंगे इस तरह से।
सिलाई लगाने के बाद हम चेक करेंगे कि हमारा गला बीचों बीच लगा है या नहीं। ये देखिए हमारा गला बिल्कुल बीच में लगा है। निशान लगाने से हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, गला बीच में ही आता है। अब हम इसको खोलकर बुकरम पर सिलाई लगाएंगे। बुकरम पर हम सिलाई सिर्फ मशीन की नोक के बराबर ही लगाते हैं, बहुत ही थोड़ी सिलाई लगाते हैं हम बुकरम पर, ज़्यादा सिलाई नहीं लगाते हैं। और बुकरम से हम हटा देते हैं तो गले में झोल आ जाती है, इसलिए हम बुकरम पर लगाते हैं हम सिलाई इस तरह से। पूरे गले में लगा लेंगे हम सिलाई। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। अब हम आधा आधा इंच का निशान लगाएंगे इस तरह से और कटिंग कर देंगे। बीच में कट लगा देंगे इसमें ताकि गले में झोल ना आए, सिकुड़न ना आए। जो बीच में सिलाई लगाई थी हमने उसको हम उधेड़ देंगे थोड़ी सी, बाकी तो कटिंग में निकल गई है। और इसको पलट लेंगे गले को इस तरह से पलट कर एक बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगा देंगे फिनिशिंग के लिए। ये सिलाई लगाते वक्त हमें ये ध्यान रखना होता है कि हमारा जो हाथ है उससे हम कपड़ा बाहर की तरफ धकेलें, अपनी तरफ ना खींचें। ये सिलाई लग चुकी है। अब हम एक बड़ी सिलाई लगा लेंगे जो तुरपाई के बाद हम हटा देंगे सिलाई। ये देखिए गला बनकर हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसमें तुरपाई करके इसको कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए गला बनकर हमारा तैयार हो चुका है। कितना खूबसूरत गला बना है ये। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। Thank you.